अगर लास्क वीडियो आपने देखी होगी तो आपको पता होगा कि हम लोगों ने न कारपेंटर को पूरा बता दिया था कि क्या क्या बना रहा है तो आज हम चले हैं डेगलं बगरा सिलेक्ट करने के लिए तो चले भी आपको भी ले चलते हैं हाजी तो इससे पहले हम लोग पहुच गए हैं साइट पे क्योंकि यहाँ पर ना इलेक्ट्रिशन भाईया का कॉल आ गया था कि मैं आ गया हूँ तो हम लोग सीधा पहले डिरेक्ट साइट पर ही आ गया है तो यहाँ पर कारपेंटर भाईया जो है उन्हें बता रहे हैं कि कह तो यहां पर भी जो है कुछ पॉइंट देने लाइट वगरा के तो दोनों ने आपस में सारी बात क्लियर कर लिए तो बाद में जो है प्रॉब्लम नहीं होती है वाइरिंग वगरा निकालने की तो यह बहुत अच्छा रहता है उसके लावा यहां पर है जी हमारा हाजी तो हम लोग पहुँच गए है शॉप पे और आज हम यहां पर लैमिनेट की जो शीट है उसका कलर जै वो फाइनल करेंगे तो यह जो वीडियो आप देख रहे हो यह तीन दिन बात की और हम लोग होप कर रहे थे कि जो इलेक्ट्रिक का जो काम है वो हो गया होगा लेकिन ऐसा नहीं है काम बहुत धीरे धीरे चल रहा है तो चलिए कोई बात नहीं तो फिलहाल कुछ इस तरह का स्टेटस है आप देख सकते हो इसके इलावा आज आपको दिखाते हैं बेडरूम तो यह जो है नीचे वाला मास्टर बेडरूम है जहा जी तो यह है हमारा नीचे वाला बेडरूम और इसके अंदर हमें यहाँ पर ड्रेसिंग एरिया जो मिल जाता है तो पहले यहाँ पर प्लाइन कुछ ऐसा था कि दो अलमीरा जाएंगी और ओपनिंग कबर्ड जो हो रखेंगे लेकिन एन्वुमेंट पर प्लाइन जो वो कै आइडिंग स्मूदली चल सके तो ठीक है जी चलते चलते अगर ऐसे आइडिया जाते रहते न तो जरूर उसे सोच लेना चाहिए अच्छा हो जाता है क्योंकि ऐसा करने से हमें यहाँ पर ड्रेसिंग का काफी अच्छा एरिया मिल गया है उसके इलावा यहाँ पर हमारा र लामिनेशन वगर लग जाएगा तो अच्छा हो जाएगा तो चलिए अभी उपर के बेटरूम दिखाते हैं हाँ जी तो यह है जी उपर का रूम नीचे जो हमने रूम देखा सेम उसी साइज का है यह रूम काफी बड़ा है डिसेंट साइज है तो यहाँ पर यह बन गया ह यहाँ पर हमें मिल जाता है ड्रेसिंग एरिया सेम जैसे नीचे है बस यहाँ पर जो स्लाइडिंग के हमारे जो कबर से वो डिफरेंट वाल पर बनाए गए हैं क्योंकि रिक्वार्मेंट्स कुछ इसी तरह सी इस वाली वाल पर हम लोग ड्रेसिंग नहीं बना रहें क्यों इसी के सामने जो आ जाता है जी हमारा छोटा वाला बेडरूम तो चलिए ये भी दिखा देते हैं आपको तो यह है जी हमारे रूम का एंटरेंस इस रूम के साथ जो है बालकेनी अटाज़्ट है साइड में और फ्रेंट में दोनों तरफ जिस वज़ा से इस रूम का जो सा बेड है वो six by six feet का है तो उसको यहां पर रखने की जगा नहीं है तो इस वज़ा से यहां पर नया बेड जो हो बनाया जा रहा है और यह इस तरह से बनाया जा रहा है ताकि साइड में जो हमारे sliding है वो भी open हो सके तो बिल्कुल बहुत थोड़ी सी जगा ही जो हो यहां पर बचेगी क्योंकि हम लोग सोच रहे कि queen bed तो at least बन जाए ताकि दो लोग आराम से यहां पर सो सके इसके इलावा यहां पर back side में यह पिलर भी है जिस वज़ा से थोड़ी सी और जगा हमारी waste हो रही है तो भाईया जी को बोला है कारपेंटर जी को कि कुछ packing वगरा दे और यहां से जो लुक है कुछ इस तरह से आ रहा है सामने tv unit भी बन गया है हाजी तो यह हमारा dressing area है इसे मैंने पहले भी दिखाया है as it is जैसे हमारा नीचे है वैसा ही है यह side में sliding से है और सामने जो है हमारा dressing area है ठीक है जी तो यह यहां से लुक आ रहा है कुछ इस तरह से सामने जो है टीवी यूनिट भी लगा दिया है भले ये रूम जो है सबसे छोटा है इस घर में लेकिन बनने के बाद ये बहुत ही सुन्दर दिखेगा तो छलिए अब चलते हैं आगे बाहर की तरफ यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर भी एक sitting area जो है कुछ इस तरह से है लेकिन यहाँ पर फिलहाल जो है कोई भी design वगरा नहीं है रूम के साथ में इस तरह से है तो अब चलते हैं नीचे हमारी जो sheets है वो भी आ गई है तो उने भी एक बार देख लेते हैं उससे पहले जाते हैं kitchen में क्योंकि kitchen में जो है मुझे एक चीज लेनी थी अपने घर के लिए तो वो देखने के लिए आई हूँ मैं आज यहाँ पर अक्शली मुझे घर के लिए लेना है onion potato का basket कुछ इस तरह से लेकिन क्योंकि हमारे घर में already cupboards बने हुए हैं तो इसके लिए exact size जो नहीं मिल रहा है तो इसलिए बोलते हैं जब काम चल रहा होना तो पहले ऐसी चीज़े खरीद लो और बाद में cupboards बनाओ ठीक है जी तो यह है white जो theme है वो follow करेंगे और उसके साथ कुछ mix and match colors है हम लेके आए हैं ठीके जी तो यह थी हमारी आज की वीडियो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी तो इसे like and share करना मत भूलिएगा और हमारे चानल को subscribe जूर कर दीजेगा तो मिलते हैं next video म बाइ